वन करोड़ की funding वन परसेंट इक्विटी पर, उस ब्रांड का वैल्यूएशन हंड्रेड करोड़ रुपीस हुआ। सेवेंटी फाइव लाख का डेट प्लस टेन परसेंट इक्विटी, वो भी बिना किसी इन्वेस्टमेंट के। तीन सौ करोड़ की funding ट्वेंटी फाइव परसेंट इक्विटी के लिए। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं doctor Amit Maheshwari, business trainer, corporate trainer, motivational speaker and CEO Metas Overseas Limited. आप सभी का स्वागत करता हूं स्टार्टअप funding इवेंट की सीरीज में। फ्रेंड्स, बहुत सारे लोग investor से funding ग्रैब करने के लिए अपने business को एज ए पिचर investor के सामने प्रेजेंट करते हैं, लेकिन हर व्यक्ति funding नहीं ले पाता। आज हम बात करेंगे shark tank जैसे प्रोग्राम में बहुत सारे पिचर्स ने अपने business प्रपोजल को funding के लिए पिच किया, बहुत सारे लोगों को funding मिली और बहुत सारे लोगों को funding नहीं मिली। हम ये समझेंगे कि ऐसे कौन से कारण हैं जिसकी वजह से लोगों को funding मिली और वो कौन से कारण हैं जिसकी वजह से बहुत सारे पिचर्स को funding नहीं मिली। तो सबसे पहले हम बात करते हैं रजत नितिन सौरभ की, जो देहरादून से आते हैं और एक पॉकेट साइज ईसीजी डिवाइस बनाते हैं। एक ऐसा डिवाइस जिसको पॉकेट में रखकर आप अपने ईसीजी को मॉनिटर कर सकते हैं। और उन्होंने शार्क से जो आस्क की, पिच किया, वो एक करोड़ की funding दो परसेंट इक्विटी के लिए। फ्रेंड्स, एक करोड़ की funding दो परसेंट की इक्विटी के लिए मतलब है कि उनकी कंपनी की वैल्यूएशन फिफ्टी करोड़ रुपीस की हो गई। यहाँ ये समझना बहुत ज़रूरी है कि आप अपनी कंपनी की वैल्यूएशन कितना समझते हैं या investor कितने परसेंट वैल्यूएशन पर आपकी कंपनी को आंकता है। लेकिन इन्वेस्टर्स ने उस business प्रपोजल को समझा, उनकी पिच के अकॉर्डिंग उन्हें एक करोड़ की funding छः परसेंट इक्विटी पर ऑफर की। अब आप मुझे कमेंट बॉक्स में लिखकर बताएं कि छः परसेंट इक्विटी डाइल्यूट करने पर यदि एक करोड़ की funding मिलती है तो उस कंपनी की वैल्यूएशन क्या होगी। मैं इसको एक एग्जाम्पल से भी क्लियर करता हूं। अगर एक पिचर एक परसेंट की इक्विटी डाइल्यूट करने पर एक करोड़ की डिमांड करता है तो उसकी कंपनी की वैल्यूएशन हंड्रेड करोड़ रुपीस होगी। आप मुझे बताएं कि छः परसेंट इक्विटी डाइल्यूट करने पर यदि एक करोड़ रुपए उसको एज ए इन्वेस्टमेंट मिलता है तो उसकी कंपनी की वैल्यूएशन क्या होगी। दूसरी जो पिचर हैं वो है रिद्धिमा अरोड़ा, गुड़गांव से आती हैं और आयुर्वेदिक एनरिच फूड ये बनाती हैं। इन्होंने जो आस्क थी वो थी एक करोड़ रुपए के लिए पाँच परसेंट इक्विटी, लेकिन इनको जो funding मिली वो थी दस परसेंट इक्विटी के लिए फिफ्टी लाख की funding. टेन परसेंट इक्विटी इन्होंने डाइल्यूट की और उनको फिफ्टी लाख की funding मिली। कमेंट बॉक्स में ये भी जरूर बताएं कि इनकी कंपनी की वैल्यूएशन क्या है। थर्ड पिक्चर जो आते हैं वो है Jash Shah and Jimmy Shah. Product बनाते हैं वे प्रोटीन आइसक्रीम। बहुत सारे लोग जो फिटनेस फ्रीक हैं वो अपनी डाइट मेंटेन करने के लिए आइसक्रीम्स को अवॉइड करते हैं, तो उन्होंने एक ऐसी आइसक्रीम डेवलप की जो प्रोटीन एनरिच फूड था, जिसकी वजह से बहुत सारे जिम फ्रीक्स, जिम एंथुजियास्टिक पर्सन उनकी उस आइसक्रीम को खाने लगे। यहाँ पर उन्होंने जो डिमांड की वो एक करोड़ की funding आठ परसेंट इक्विटी पर, लेकिन जो शार्क्स ने उनको इन्वेस्ट करने के लिए प्रॉमिस किया वो था एक करोड़ की इन्वेस्टमेंट पंद्रह परसेंट इक्विटी के बदले। यहाँ भी आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताइए कि इस कंपनी की वैल्यूएशन क्या है। फोर्थ जो पिक्चर आते हैं वो है राघव एंड श्रद्धा, दिल्ली से आते हैं। किड्स टूर राइजिंग स्टार्स के नाम से ये ऑर्गेनाइजेशन रन करते हैं, जहां पर बच्चों के लिए ट्रिप्स ऑर्गेनाइज करते हैं। इनकी जो आस्क थी वो थी एक करोड़ दो परसेंट इक्विटी पर, मतलब इनकी कंपनी की वैल्यूएशन भी फिफ्टी करोड़ रुपीस की हुई, लेकिन इन्वेस्टर्स ने जो इनको ऑफर किया वो था एक करोड़ की funding, वो भी चार परसेंट इक्विटी पर। फ्रेंड्स, ये समझना बहुत ज़रूरी है, अगर investor को लगता है कि आपका business प्रॉफिटेबल है, स्केलेबल है और business में ग्रोथ की संभावनाएं बहुत अधिक हैं, तभी एक investor एक वैल्यूएशन के अकॉर्डिंग आपकी कंपनी में इन्वेस्ट करने के लिए तैयार होता है। तो आपको ये पता होना चाहिए कि कंपनी का प्रपोजल कैसे डिज़ाइन करना है, अपने प्रपोजल में कंपनी की प्रोफाइलिंग कैसे करनी है, प्रोफाइलिंग करने के बाद कंपनी का रिवेन्यू मॉडल कैसे डिज़ाइन करना है, रिवेन्यू मॉडल के बाद कंपनी की ऑपरेटिंग कॉस्ट कैसे डिसाइड करनी है, क्या होती है ऑपरेटिंग कॉस्ट, इसके बाद ब्रेक इवन कैसे कैलकुलेट करना है, नेक्स्ट अपकमिंग ईयर्स में कब आप अपनी रिटर्न ऑन इक्विटी को अचीव कर लेंगे, इसके बारे में एक्सप्लेनेशन करना है, और आपकी कंपनी का विजन क्या है जो आप investor को पिच करने जा रहे हैं, ये एक्सप्लेन करना बहुत ज़रूरी है। अगर आपको business प्रपोजल बनाने में कोई भी प्रॉब्लम आती है तो आप हमारी टीम को कांटेक्ट कर सकते हैं। अब मैं आपको बताता हूं कुछ ऐसे पिचर्स हैं जिनका business प्रपोजल भी अच्छा था, business वाइबल एंड प्रॉफिटेबल भी था, लेकिन उसके बावजूद भी उन्हें funding नहीं मिली। जैसे यश जो मुंबई से आते हैं, ओजी स्ट्रीट वेयर अर्बन वंकी के नाम से इनका ब्रांड है और एक फेमस ब्रांड है, लेकिन इनकी जो आ, फंड की रिक्वायरमेंट थी वो थी वन करोड़ की funding वन परसेंट इक्विटी पर। इसका मतलब उस ब्रांड का वैल्यूएशन हंड्रेड करोड़ रुपीस हुआ और इन्वेस्टर्स ने एक करोड़ का इन्वेस्टमेंट दस परसेंट इक्विटी पर ऑफर किया, मतलब उनकी कंपनी की वैल्यूएशन दस करोड़ रुपए की निकाली। फ्रेंड्स, ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि आप यदि किसी से इन्वेस्टमेंट मांगते हैं तो आपकी कंपनी की वैल्यूएशन एक वाइबल होनी चाहिए और इनको इन्वेस्टमेंट नहीं मिली क्योंकि ये एक परसेंट की इक्विटी पर एक करोड़ रुपए की डिमांड कर रहे थे और investor को ऐसा लगता था कि इस कंपनी की वैल्यूएशन हंड्रेड करोड़ नहीं टेन करोड़ होनी चाहिए, इसलिए इनका प्रपोजल रिजेक्ट हो गया। नेक्स्ट जो पिक्चर आते हैं वो है डॉक्टर मनोज एंड निर्मला जी, जयपुर से आते हैं और ग्रॉसरी का इनका business है, कबीरा हैंडमेड ग्रॉसरी। इनकी जो आस्क थी investor से वो एक करोड़ की funding फाइव परसेंट इक्विटी पर, पर इनको जो ऑफर हुआ था वो सेवेंटी फाइव लाख का डेट प्लस टेन परसेंट इक्विटी, वो भी बिना किसी इन्वेस्टमेंट के।
फ्रेंड्स, यहाँ ये बात समझना बहुत ज़रूरी है, अगर investor को लगता है कि ये प्रॉफिटेबल business नहीं है या वाइबल business नहीं है, तो वो ज़्यादा इक्विटी डिमांड करता है और आपकी कंपनी में इक्विटी के बदले डेट देता है। मतलब आपने उनको 10% इक्विटी दी पर उन्होंने आपको 75 लाख रुपए का डेट दिया, कर्जा दिया आपकी कंपनी को ग्रो करने के लिए। अगर आप भविष्य में ग्रोथ नहीं कर पाते हैं तो वो कर्जा आपको वापस देना होगा। लेकिन इक्विटी के केस में क्या होता है, जो फंड के बदले मिलती है कि वो कंपनी आगे ग्रो करे तो आपकी इक्विटी भी ग्रो करेगी, और अगर आपका कंपनी बहुत अच्छा परफॉर्मेंस ना कर पाए तो आपका जो फंड है, इन्वेस्टमेंट है, वो भी घट जाएगा। मतलब रिस्क दोनों तरफ से होता है, investor का भी रिस्क है और पिचर का भी रिस्क है। लेकिन अगर कोई कंपनी या कोई investor आपस में डील करता है इक्विटी के बदले डेट, तो एक तरह से ये एक तरह से मोर्टगेज हो गया कि उन्होंने 10% इक्विटी भी ले ली और आपको 75 लाख का कर्जा भी दे दिया। तो यहाँ पर जो प्रपोजल था वो एक्सेप्ट नहीं किया और मनोज जी और निर्मला जी ने, तो यहाँ पर ये डील नहीं हुई। नेक्स्ट जो पिक्चर आते हैं वो है गौरव गोयल, दिल्ली से आते हैं। आइसक्रीम गोपाल्स 56 के नाम से इनका ब्रांड है और ये जो डिमांड करते हैं ना वो बड़ी डिफरेंट डिमांड है। वो करते हैं 300 करोड़ की funding 25% इक्विटी के लिए। अब आप समझिए, 300 करोड़ की funding 25% इक्विटी के लिए का मतलब है चार तीन बारह, बारह सौ करोड़ रुपए की इनकी कंपनी की वैल्यूएशन हो गई और इन्वेस्टर्स ने हैंड टू हैंड इनका प्रपोजल रिजेक्ट कर दिया। फ्रेंड्स, आपकी कंपनी की जो वाइबिलिटी है ना वो बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है कि फ्यूचर वैल्यूज की क्या होगी। यदि वो जस्टिफाइड होगी तभी investor इन्वेस्ट करेगा। इसीलिए इतनी funding आप डिमांड करें जो उस business के लिए वाइबल हो और इतनी इक्विटी डाइल्यूट करें जिसमें investor आपकी कंपनी में इन्वेस्ट करने के लिए तैयार हो। नेक्स्ट जो पिक्चर आती हैं वो है जेसिका मदान, दिल्ली से आती हैं। पेट ग्रूमिंग एंड स्पा एक तरह का क्लिनिक वो रन करती हैं। उनकी जो इन्वेस्टमेंट की रिक्वायरमेंट थी 75 लाख रुपए की इन्वेस्टमेंट और 7% इक्विटी पर। लेकिन इन्वेस्टर्स को ये business वाइबल नहीं लगा क्योंकि बहुत सारे क्लिनिक इस तरह के बने हुए हैं जहां पेट्स की डे केयर की जाती है, पेट्स की हेल्थ के लिए काम किया जाता है, तो उन्होंने इस प्रपोजल को रिजेक्ट कर दिया। फ्रेंड्स, आप एक बेहतरीन business प्रपोजल बनाएं और business प्रपोजल बनाते समय यदि आपके मन में कोई भी प्रश्न उठे तो आप वो कमेंट बॉक्स में हमें लिखकर ज़रूर बताएं, हम आपको उसका रिप्लाई करेंगे। साथ ही साथ इन्वेस्ट आ, साथ ही साथ स्टार्टअप funding से रिलेटेड बहुत सारे वीडियोस मेरे इस यूट्यूब चैनल पर दिए हुए हैं। मेरा आपसे रिक्वेस्ट है उनको ज़रूर देखें और समझें कि प्रपोजल कैसे डिज़ाइन करना है, प्रपोजल डिज़ाइन करने के बाद इन्वेस्टर्स को कैसे सर्च करना है और इन्वेस्टर्स को सर्च करने के बाद किस तरह से आप अपने प्रपोजल को पिच करेंगे। फ्रेंड्स, कई लोगों के मन में एक ये भी प्रश्न है कि सर हम 1 करोड़ रुपए के लिए 10% इक्विटी दे देंगे तो ये तो बहुत घाटे का सौदा है। क्यों? क्योंकि हमारा कंपनी बहुत प्रॉफिटेबल है और भविष्य में हमारी ग्रोथ की संभावना अधिक है। फ्रेंड्स, आप इस बात को ऐसे ना समझें, आप इस बात को दूसरे रूप में समझें। अब आप पैसे लेकर एक एक्सपीरियंस पर्सन को हायर कर रहे हैं जो आपकी कंपनी की ग्रोथ के लिए आपके साथ कदम से कदम मिलाकर आपको डेवलप करने में काम करेगा, जैसे वो लेंसकार्ट के सीईओ हों या किसी बड़ी कंपनी के investor डायरेक्टर हों। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि या तो आप अपना फंड खर्च करके एक employee as a CEO hire करें जो आपकी कंपनी को गाइड करे और आप ग्रोथ करें, या investor से funding लेकर और investor के अनुभव को अपने business में लगाकर एक्सपोनेंशियल ग्रोथ हासिल करें। चॉइस आपकी है। स्वस्थ रहें, मस्त रहें। मैं Dr. Amit Maheshwari आपके सुनहरे भविष्य की कामना करता हूं। जय हिंद, जय भारत।